इस वीडियो में हम लोग जानेंगे कैनाल इरिगेशन के बारे में कैनाल इरिगेशन को अगर लेमेंट टर्मों में समझें तो इसका मतलब रिवर्स या फिर कोई डैम या फिर कोई लेक उस जगह से एक नाला के थुरू लंबा एरिया में पानी पहुँचाना उसको एक तरह से कैनाल इरिगेशन कहा जा सकता है मतलब कि कोई लेक है वहाँ से एक रास्ता निकाल दिया गया बहुत लंबा एरिया के ये पाँच किलोमेटर हो सकता है दस किलोमेटर बीस पचीस सो किलोमेटर इतना दूर तक के लिए एक नाला बना दिया गया, ताकि जो फार्मर्स हैं, उनका जो खेत है, वहाँ पे वो लोग पानी का इस्तिमाल कर सकते हैं, तो इसको हम लोग कैनल इरिगेशन या नाला इरिगेशन भी कह सकते हैं, अब आगे हम लोग जानेंगे कि नाला इरिगेशन कहां कहां पर होता है, त तो उससे राजस्थान के एरियाज में पानी पहुंचाया जाता है अब केनाल्स दो तरका होता है एक होता है इन अंडेशन केनाल्स वो क्या होता है वो समर सीजर में वो सूख जाता है उसके लिए ज्यादा इंफ्रास्ट्रक्चर नहीं लगता है ज्यादा पैसा नहीं लगत और दूसरा होता है perennial, वो हमेशा उसमें पानी आते रहता है, गर्मी हो या बरसात हो, वहाँ पर पानी आता ही रहता है, यह किसी भी रिवर में एक बराज बना करके, मतलब वहाँ पे रिवर्स का पानी स्टोर करके, वहाँ से एक केनाल बना दिया जाता है, उसको हम लोग perennial और उसमें हमेशा पानी आते ही रहता है और वहाँ पे फार्मर लोग उस पानी का यूज़ करके कल्टिवेशन कर सकते हैं अब अगर merits और demerits का बात करें कि canal irrigation में क्या क्या merit है क्या क्या demerit है तो अगर पहले merit का बात करते हैं ज्यादा तर canal irrigation में हमेशा पानी आता है इसलिए गर्मी में भी farmers को चिंता करने की ज़रूरत नहीं होती है वो हर season में अपना crop को लगा सकते है कैनल्स को बनाने में सुरू-सुरू में काफी पैसा लगता है क्योंकि यह बहुत लंबा-लंबा होता है इंफ्रास्ट्रक्चर इसमें लगता है लोग लगता है चीप लेबर्स लगता है लेकिन लॉंग रन में अगर देखा जाए मतलब 5-10 साल यूज करने के बाद 25-30 साल के टर्म में अगर देखा जाए तो कैनल इरिगेशन एक चीप सोर्स है पानी पहुचाने का कल्टिवेटर इरियास तक नाला अपने साथ रिवर का बहुत सारा सेडिमेंट्स लेके आता है उन सेडिमेंट्स से जो अपना खेत है वो काफी आदा फर्टाइल भी हो सकता है मतलब उसे डिर्ट्रियंट्स मिलता है और उससे स्वाइल सोइल होते हैं खेत का वो भी बेनिफिट करते है अब अगर डिंट का बात करें तो सबसे पहला और बढ़ा डिंट्स है कि कनल के आगे मतलब जो बगल-बगल साइड है उसमें water logging हो जाता है मतलब चुकि वहाँ पर पानी हमेशा जाती रहता है इसलिए उस area में water logging का problem हाता है और salinity, alkalinity बढ़ जाता है सोयल से में salinity बढ़ने से उसमें खारापन बढ़ जाता है और soil का जो fertility है वो कम हो जाता है canals के अगल-बगल जो marci land मतलब जहाँ पर दल-दल टाइप का जो area बन जाता है उसमें मच्छड लोगों का एक तरह से वो जन्नत होता है और वहाँ पर मच्छड काफी जादा breed करते है नाला को hilly areas में तो नहीं बनाया जा सकता है common sense है तो ये plain areas में ज्यादा तर काम करते है और ये hilly areas में या फिर ऐसा area जहाँ पर उतार चड़ा हो वहाँ पर canals काम नहीं कर पाता और अगर बारीस का season आया तो उस season में तो नाला जो है वो ओवरफलो कर जाता है और अगल बगल का area में कभी कभी बाल भी आ सकता है तो ये था canal irrigation के बारे में कुछ-कुछ ABCD उसका merits उसका demerits कहां कहां पर canal irrigation किया जाता है और canal irrigation क्या होता है और आप मुझे comment section में ये बताओ कि भारत के किस राजिमें सबसे आदा canal irrigation से खेती किया जाता है